आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे sumocold tablet की। ये जो टैबलेट है इसके अंदर मेन कंटेंट्स होते हैं caffeine, diphenhydramine, then paracetamol and इसके अंदर होता है फेनिलेफ्राइन। इन सभी की स्ट्रेंथ अलग अलग होती है। जो कैफीन है वो 30 मिलीग्राम होता है, then डाइफेनहाइड्रामाइन ये 25 मिलीग्राम इस टैबलेट के अंदर होता है। पैरासीटामोल की स्ट्रेंथ 500 मिलीग्राम होती है और फेनिलेफ्राइन की स्ट्रेंथ 5 मिलीग्राम इस टैबलेट के अंदर होती है। इस टैबलेट को अल्केम लैबोरेटरीज लिमिटेड ये कंपनी बनाती है और इस टैबलेट की एक स्ट्रिप जो आती है उसके अंदर 10 टैबलेट्स होती है जिनकी प्राइस है फोर्टी फाइव रुपीज़। Then आगे देखो sumocold tablet uses, मतलब इस टैबलेट के यूजेस कौन कौन से हैं। दोस्तों ये जो टैबलेट है वो मेनली हम कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स को रिड्यूस करने के लिए देते हैं। कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स जैसे कि nasal congestion, then runny nose, sneezing और वाटरी आइज, ये जो कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स है इनको रिड्यूस करने का काम ये sumocold tablet करती है। Then headache यानी सिर दर्द में भी ये टैबलेट यूजफुल है। Then sinus pen को भी कम करने का काम ये टैबलेट करती है और इसके साथ जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्स में एलर्जीज हो जाती है तो इन्हें ठीक करने का काम भी ये sumocold tablet करती है। Then आगे देखो sumocold tablet doses, इस टैबलेट को आपको कैसे लेना है। दोस्तों ये टैबलेट लेने से पहले एक बार आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है। इस टैबलेट के जो अडल्ट डोज है वो है one to two tablets daily, यानी एक या दो टैबलेट आपको दिन की लेनी है। ये आपको डॉक्टर से एडवाइस लेने के बाद लेनी है। इस टैबलेट को जनरली खाना खाने के बाद लेते हैं। Then आगे देखते हैं sumocold tablet के अंदर जो कंटेंट्स है उनका फंक्शन क्या है। देखिए जो डाइफेनहाइड्रामाइन है वो एंटीहिस्टामिनिक एजेंट है, यानी ये मेनली केमिकल मैसेंजर हिस्टामाइन की एक्शन ब्लॉक करते हैं और इसके वजह से जो एलर्जिक सिम्टम्स हिस्टामाइन की वजह से कॉज होते हैं वो कम हो जाते हैं। Then paracetamol जो है वो एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक है। एनाल्जेसिक यानी ये पेन रिलीवर है, दर्द को कम करता है, और एंटीपायरेटिक यानी फीवर रिड्यूसर है, मतलब ये बुखार को कम करता है। Then इसके अंदर जो कैफीन है वो मेनली पैरासीटामोल की एक्शन को बढ़ाते हैं और इसके साथ ये कैफीन डाइफेनहाइड्रामाइन के वजह से जो नींद आती है इसे रोकने का काम करता है। Then phenylephrine जो है वो डीकंजेस्टन है, वो मेनली नेजल कंजेशन से हमें रिलीफ देता है। Then आगे देखो sumocold tablet precautions, मतलब ये टैबलेट लेते समय आपको कौन-कौन से प्रिकॉशंस लेने हैं। देखिए दोस्तों ये जो टैबलेट है इसे आपको अल्कोहल के साथ कंज्यूम नहीं करना है। जब आप ये टैबलेट लेते हो तब आपको अल्कोहल कंज्यूम नहीं करना है। Then pregnancy के दौरान एक बार आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है, then आप ये टैबलेट ले सकते हो। Then जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स है उनके अंदर इस टैबलेट का यूज़ करना सेफ है, लेकिन किडनी और लिवर डिसीज के पेशेंट्स है उनके अंदर डोज एडजस्टमेंट करना जरूरी होता है, इसलिए उनको डॉक्टर से कंसल्ट करना है। लास्ट में देखते हैं sumocold tablet के SIDEEFFECTS कौन-कौन से हैं। इस टैबलेट की वजह से mainly vomiting, then nausea, diarrhoea, then fatigue और स्लीपीनेस, ये SIDEEFFECTS दिखते हैं। तो ये संपूर्ण जानकारी है SUMOCOLD tablet की। आपको यदि ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you guys.